नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार RS STUDY TRICK परिवार में। और हम लेकर आए हैं राम सिंह यादव की पुस्तक के पूरे 50 अभ्यास पेपर सेट, जिसमें से आज करेंगे 38वें पेपर के पूरे 50 क्वेश्चन, जिसमें सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, गणित एवं रीजनिंग सहित पूरे 50 प्रश्न दिए गए हैं। और यदि आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं में तैयारी अच्छी है तो इन 50 में से कम से कम 40 के जवाब आपको पहले से ही करने होंगे। और अंत में कमेंट बॉक्स में ये कमेंट करके ज़रूर बताना होगा कि 50 में से आप कितने सही कर पाए। साथ ही इन सभी वीडियो की पीडीएफ तथा अनेक प्रकार के नोट्स प्राप्त करने के लिए आज ही हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। आज का जीके का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया कि कोणार्क का मंदिर कहाँ स्थित है? केरल, ओडिशा, राजस्थान या तमिलनाडु। तो कोणार्क में स्थित मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो कोणार्क का प्रसिद्ध सूर्य मंदिर ओडिशा राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। और जिसका निर्माण गंग वंश के शासक नरसिंह देव प्रथम ने करवाया था। और कोणार्क के सूर्य मंदिर का चित्र है जो कि भारत सरकार के 10 रुपए के नए नोट पर अंकित है। आपको कमेंट बॉक्स में ये कमेंट करके जरूर बताना होगा कि 100 रुपए के नोट पर किस धरोहर का चित्र अंकित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाद्वीपों की संख्या कितनी है? 5, 7, 6 या 4? तो विश्व में कुल कितने महाद्वीप है? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, 7 महाद्वीप है, जिनमें से सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया है तथा सबसे छोटा कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप सबसे छोटा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुक किस खेल से संबंधित है? मुक्केबाजी, कुश्ती, कबड्डी या हॉकी? तो हुक शब्द किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, मुक्केबाजी से संबंधित है। ज्वालामुखी मंदिर कहाँ स्थित है? कांगड़ा, कोणार्क, श्रीनगर या गया? तो ज्वालामुखी मंदिर कहाँ स्थित है? हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, कांगड़ा में स्थित है। यदि राज्य पूछा जाए तो हिमाचल प्रदेश में स्थित है। वोट के लिए क्या जरूरी है? उम्र, अंगूठा, पहचान पत्र या शिक्षा? देखिए, वोट देने के लिए या मत देने के लिए अंगूठे और शिक्षा का कोई रोल नहीं होता, ठीक है। पहचान पत्र अनिवार्य होता है, परंतु पहचान पत्र के लिए क्या अनिवार्य होती है? कम से कम 18 वर्ष की उम्र अनिवार्य होती है, ठीक है। तो वोट देने के लिए क्या जरूरी है? 18 वर्ष की उम्र होना जरूरी है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। भूटान की राजधानी क्या है? पेरिस, काबुल, थिम्पू या तेहरान? ठीक है, तो भूटान की राजधानी क्या है? ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, थिम्पू होगी भूटान की राजधानी। इसके अलावा यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया पेरिस। पेरिस किसकी राजधानी? फ्रांस की राजधानी है। काबुल अफगानिस्तान की राजधानी है। और तेहरान किसकी राजधानी है? तेहरान आपके ईरान की राजधानी है। ईरान की राजधानी तेहरान है। और इराक की राजधानी क्या है? इराक की राजधानी बगदाद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना किस अंतराल में होती है? 5 वर्ष, 1 वर्ष, 10 वर्ष या 20 वर्ष? तो प्रत्येक 10 वर्षों के बाद में जनगणना होती है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, 10 वर्षों के अंतराल में जन, जनगणना होती है। भारत में सर्वप्रथम जनगणना 1872 में हुई थी, ठीक है। कब हुई थी? 1872 में हुई थी, लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में, ठीक है। परंतु दशकीय आधार पर जनगणना हुई थी 1881 में। कब हुई थी? 1881 से कंटिन्यू दशकीय आधार पर जनगणना चल रही है, परंतु सर्वप्रथम की बात करें तो वो 1872 में हुई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया मिलिट्री अकादमी कहाँ स्थित है? खड़गवासला, हैदराबाद, बेंगलुरु या देहरादून? तो कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अबुल फजल किसके शासनकाल में थे? अकबर, हुमायूं, औरंगजेब या बाबर? तो अबुल फजल कौन थे? अबुल फजल अकबर के दरबार के नवरत्नों में से एक थे। ये किसके शासनकाल में थे? अकबर के शासनकाल में थे। और अकबर की आत्मकथा अकबरनामा की रचयिता भी कौन है? अबुल फजल है। इसके अलावा हुमायूं नामा की रचयिता कौन थे? हुमायूं नामा की रचयिता एक महिला थी जिसका नाम था गुलबदन बेगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, म्यांमार किसका नाम है? भूटान, थाईलैंड, बर्मा या श्रीलंका? तो म्यांमार ये वर्तमान नाम है जिसका प्राचीन नाम था Burma. Option number C right होगा। बर्मा का ही परिवर्तित नाम क्या है? म्यांमार है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। जवाहरलाल नेहरू का जन्म कब हुआ था? चौदह नवंबर अठारह सौ नवासी, पाँच सितंबर अठारह सौ नवासी, उन्यासी, दो अक्टूबर अठारह सौ उन्यासी या पाँच नवंबर अठारह सौ नवासी। तो जवाहरलाल नेहरू जो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। चौदह नवंबर अठारह सौ नवासी को इनका जन्म हुआ था और इन, इन्हें बच्चे किस नाम से पुकारते थे? चाचा नेहरू के नाम से पुकारते थे। और प्रतिवर्ष चौदह नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है इनके जन्म दिवस को। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान कब लागू हुआ था? उन्नीस सौ उनपचास, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ सैंतालीस या उन्नीस सौ छियालीस? तो भारत का संविधान लागू हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। कब हुआ था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान लागू हुआ था। और उस उसी दिन से प्रतिवर्ष छब्बीस जनवरी को भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है? गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वोट देने के लिए उम्र होनी चाहिए, कितनी उम्र होनी चाहिए? अभी पीछे वाले क्वेश्चन में जिक्र करके आई है, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। यहाँ पर कम से कम अठारह वर्ष उम्र होनी चाहिए। पहले यह उम्र इक्कीस वर्ष तय थी, परंतु इकसठवें संविधान संशोधन के माध्यम से राजीव गांधी ने इस उम्र को 21 वर्ष से घटाकर कितनी कर दी थी? 18 वर्ष कर दी थी। अब यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। कम से कम 18 वर्ष उम्र होनी अनिवार्य है। ईरान की राजधानी क्या है? बगदाद, तेहरान, काबुल या वियना? इस क्वेश्चन का भी पिछले में जिक्र किया था जिसमें भूटान की राजधानी पूछ रहा था, ठीक है। तो बगदाद किसकी राजधानी? इराक की राजधानी है। तो ईरान की क्या थी? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, तेहरान है और काबुल अफगानिस्तान की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से खाद्य फसल कौन सी है? सरसों, कपास, रतनजोत या मक्का? तो सरसों, कपास और रतनजोत ये तीनों कौन सी फसलें? ये तिलहन की फसलें जिनसे तेल निकाला जाता है, ठीक है। तो मक्का क्या है? खाद्य फसल है। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। तो ये थे आज के जीके के पंद्रह क्वेश्चन। नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे साइंस के पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। विज्ञान का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन बदलता है? डायनेमो, मोटर, बैटरी या ट्रांजिस्टर? तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने का कार्य कौन करता है? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, डायनेमो करता है। एसआई यूनिट इल्यूमिनेशन, इल्यूमिनेशन की एसआई यूनिट क्या होगी? लाइट ईयर, लक्स, पास्कल या न्यूटन? तो क्या होगी? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, लक्स होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातु में धातु का मिश्रण क्या कहलाता है? मिश्रण, तत्व, परमाणु या एलो? तो धातु में धातु का मिश्रण क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, एलोय कहलाता है।
एक तार में एक समान विद्युत दौड़ रही है तो उस तार में क्या होता है? केवल चुंबकीय क्षेत्र होता है, केवल विद्युत क्षेत्र होता है, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो जब एक समान विद्युत दौड़ रही होती है तो उसमें चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र दोनों होता है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पर। इनमें से ठोस ईंधन कौन सा? केरोसिन, पेट्रोल, चारकोल या गैस। तो केरोसिन और चारकोल ये सभी क्या, केरोसिन पेट्रोल क्या होती है? एक द्रव्य लिक्विड अवस्था में होती है और गैस होता है गैसीय अवस्था में होती है, परंतु ठोस ईंधन कौन सा है? इनमें से चारकोल एक ठोस ईंधन हो, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। यदि यूरेनियम निर्वात में रख दे तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा? कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, तापमान में वृद्धि होगी या फिर कमी होगी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यूरेनियम को निर्वात में रखते हैं तो उसके तापमान पर कोई असर नहीं पड़ेगा, ठीक है, कोई परिवर्तन नहीं होगा। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। तड़ित होने या गिरने का अर्थ क्या है? तापमान का बढ़ना, आवेश का भूसंपर्कन, चुंबकीय क्षेत्र या आर्द्रता का कम होना। तो तड़ित होने या गिरने का अर्थ क्या होता है? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, आवेश का भूसंपर्कन। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो बल्ब एक साथ चमक रहे हैं, यदि इनमें से एक अधिक चमकता है तथा दूसरा कम चमक रहा है तो उस पर प्रतिरोध का क्या प्रभाव पड़ेगा? ठीक है, जब दो बल्ब एक साथ चमकते हैं तो पहला एक अधिक और दूसरा कम चमकता है, तो जो बल्ब कम चमकता है उसका प्रतिरोध हमेशा क्या होता है? अधिक होता है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, कम चमकने वाले बल्ब का प्रतिरोध क्या होगा? अधिक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी किस तापमान पर उबलता है? सौ डिग्री सेल्सियस, सतह के दबाव पर निर्भर, एक सौ अस्सी डिग्री फ़ारेनहाइट या सैंतीस डिग्री सेल्सियस। देखिए सामान्य रूप से पानी किस तापमान पर उबलता है? ऑप्शन नंबर वैसे देखें तो ए राइट होना चाहिए क्योंकि हमेशा सौ डिग्री सेल्सियस पर पानी उबलता है, परंतु पानी क्या है उस पात्र की सतह पर भी निर्भर करता है, कभी सौ से पहले उबलने लगता है, सौ से बाद, तो वो क्या होता है सतह के दबाव पर भी निर्भर करता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। क्या राइट आंसर होगा? सतह के दबाव पर निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल का गलनांक कितनी डिग्री होता है? जीरो डिग्री, सौ डिग्री, माइनस की चार डिग्री या चार डिग्री। तो जल का गलनांक क्या होता है? जीरो डिग्री सेल्सियस होता है पानी का गलनांक। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। पहाड़ पर चढ़ने पर दाब बढ़ता है या घटता है? तो क्या असर पड़ता है जब हम ऊंचाई के स्थान पर जाता है तो जाते हैं तो वायु दाब क्या होता है? घट जाता है, ठीक है। तो पहाड़ों पर चढ़ेंगे, जैसे ही पहाड़ क्या होते हैं ऊंचाई पर होते हैं तो वायु दाब क्या होगा? घटता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। पानी का रासायनिक सूत्र कौन सा है? D two O, C O two, H two O या एन ए सी एल। तो डी टू ओ किसका होता है? जिसे ड्यूटेरियम ऑक्साइड कहते हैं। ये क्या होता है? भारी जल का सूत्र होता है, परंतु सामान्य जल या शुद्ध जल का सूत्र क्या होता है? एच टू ओ होता है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। सी ओ टू किसका सूत्र होता है? कार्बन डाइऑक्साइड का सूत्र होता है। और एन ए सी एल जिसे हम सोडियम क्लोराइड के नाम से जाना जाना जाता है, क्या होता है? शुद्ध नमक का सूत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोरोफार्म का सूत्र क्या है? K M N O three, Z N O C H C L three या एन टू ओ। तो क्या होगा क्लोरोफार्म का सूत्र? ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। यहाँ पर क्या होगा? C H C L three. इसके अलावा एन टू ओ किसका सूत्र होता है? नाइट्रस ऑक्साइड का सूत्र होता है, जिसे हम लाफिंग गैस या हंसाने वाली गैस के नाम से जानते हैं। K M N O three potassium permanganate का सूत्र होता है, जिसे हम लाल दवा के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की किरणें पृथ्वी पर कितने समय में पहुंचती है? 500 सेकंड, 300 सेकंड, दो सौ उनसठ सेकंड या अठहत्तर सेकंड। तो पृथ्वी पर सूर्य की किरणें 8 मिनट और लगभग 20 या 19 मिनट 19 सेकंड में पहुंचती है। तो 8 मिनट और 19 सेकंड यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, 500 सेकंड या फिर हम क्या कहेंगे 8 मिनट या 19 सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाड़ी आगे पीछे धक्का देने का नियम कौन सा? जब गाड़ी में अचानक ब्रेक लगता है तो हम क्या होते हैं, आगे की ओर प्रतिक्रिया करते हैं, ठीक है, अचानक चलती है तो हम पीछे की ओर बल लगाते हैं। तो यह कौन सा नियम होता है? यह गति का प्रथम नियम होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, जड़त्व का नियम भी कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। तो यह थे आज के साइंस के पंद्रह क्वेश्चन। नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे मैथ के पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। गणित का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया गया है कि 140 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी एक खंभे को 12 सेकंड में पार करती है, तो रेलगाड़ी की चाल प्रति घंटा में है, ठीक है, किलोमीटर प्रति घंटा में ज्ञात करनी है हमें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर दूरी कितनी होगी, जो रेलगाड़ी की लंबाई होगी कितनी, 140 मीटर है, ठीक है, और समय कितना, समय दिया गया 12 सेकंड में पार करती है। तो यह चाल किसमें आएगी, यह मीटर में है, यह सेकंड में है, तो यह आएगी मीटर प्रति सेकंड में। परंतु हमें ज्ञात किसमें करनी है, किलोमीटर प्रति घंटे में ज्ञात करनी है। तो जब हम मीटर प्रति सेकंड में किलोमीटर प्रति सेकंड में बदलते हैं तो क्या करते हैं, अठारह बटे पाँच से गुणा करते हैं। और यदि हमारे पास किलोमीटर प्रति हाउर में दी गई होती है और उसे मीटर प्रति सेकंड में बदलते हैं क्या करते हैं, उसका उल्टा करते हैं, पाँच बटे अठारह से गुणा करते हैं, ठीक है। अब इसे सरल करते हैं, किस प्रकार करेंगे, देखिए छः से अठारह तीन बार कटते हैं और छः से बारह दो बार कटते हैं, ठीक है, काट लिया। अब पाँच से एक सौ चौदह कितनी बार कटेंगे, सॉरी एक सौ चालीस कितनी बार कटेंगे, पाँच से पाँच दूने कितने होते हैं, दस होते हैं, चार से पर होते हैं, आठ पंजे चालीस, अट्ठाईस बार, ठीक है। दो से अट्ठाईस चौदह बार। अब चौदह को तीन से गुणा किया तो कितना आएगा, बयालीस किलोमीटर प्रति घंटे उसकी चाल होगी। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करो जिसे छः, नौ, बारह, सोलह और तीस से भाग देने पर प्रत्येक दशा में तीन शेष बचे, ठीक है। तो वह छोटी से छोटी संख्या जिसमें दी गई सभी संख्याओं का पूरा पूरा भाग जाता हो, वो संख्या क्या कहलाती है, सभी संख्याओं का एलसीएम कहलाती है। तो इसका भी हमें एलसीएम ज्ञात करना। कौन कौन सी संख्या, छः, नौ, बारह, सोलह और क्या है, तीस, ठीक है। सर्वप्रथम हमें दो का भाग देना होगा क्योंकि सर्वाधिक मात्रा में दो का भाग जाता है, नौ को छोड़कर और सभी में जाता है, ठीक है। तो दो का भाग दिया तो छः में कितनी बार जाएगा, तीन बार। नौ में नहीं जा रहा तो नौ के नौ, बारह में छः बार, सोलह में चार बार और तीस में पंद्रह, सॉरी सोलह में आठ बार, तीस में पंद्रह बार। एक बार और दो का दे लेते हैं, ठीक है। दो का भाग तीन में नहीं जाएगा, नौ में नहीं जाएगा, छः में तीन बार, आठ में चार बार और पंद्रह में। अब दो का भाग जा तो रहा है यहाँ पर चार में, परंतु केवल चार में ही जा रहा है तो भाग देने से कोई फायदा नहीं होगा, दो बार दो का भाग देना होगा और फिर से चार ही आएगा।
ठीक है, तो एक बार दो को छोड़ देते हैं और तीन का भाग दे लेते हैं, ठीक है। तीन का भाग कितनी बार जाएगा, तीन में एक बार, नौ में तीन बार, तीन में एक बार, चार में नहीं जाएगा और पंद्रह में पाँच बार। अब देखिए यहाँ पर तीन का भाग भी जा रहा तीन में, परंतु तीन केवल एक ही बार है, कोई फायदा नहीं है भाग देने से। चार में किसी संख्या का भाग नहीं देना और पाँच भी एक अभाज्य संख्या, तो इन्हें आपस में गुणा कर लेते हैं। पाँच को चार से किया पाँचों के बीस, बीस को तीन से किया बीस, तीन कितने होते हैं, साठ होते हैं, ठीक है। साठ को तीन से करेंगे तो कितना होगा, साठ को तीन से करेंगे तो होगा एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी को दो से किया कितना होगा तीन सौ साठ, तीन सौ साठ को दो से किया तो कितना होगा सात सौ बीस। तो वह छोटी से छोटी संख्या जिसमें छः, नौ, बारह, सोलह और तीस का पूरा पूरा भाग जाता है वो क्या होती है, सात सौ बीस होगी। परंतु हमारे पास क्या पूछा है कि जिसमें से तीन शेष भी बचने चाहिए, तो इसमें तीन और जोड़ने थे, कितना होगा सात सौ बीस और तीन होगा सात सौ तेईस। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक्स क्यूब माइनस एक बटे एक्स क्यूब बराबर चौदह तो एक्स माइनस एक बटे एक्स का मान क्या होगा। देखिए ऐसी स्थिति में हमारे पास कौन सा समीकरण होगा, यदि x minus एक बटे एक्स है, ठीक है, इसका मान मान लेते हैं हमारे पास p है, तो x cube minus एक बटे एक्स क्यूब का मान क्या होता है, बीजगणित के अनुसार p cube minus के थ्री पी होता है, ठीक है। तो p cube minus के थ्री क्यूब का मान, थ्री पी का मान कितना दिया गया, चौदह दिया गया, ठीक है। P cube minus three cube, three P sorry, P cube minus three P बराबर दिया गया, सॉरी प्लस होगा, यदि माइनस की संख्या तो प्लस होगा, प्लस की होती तो माइनस होगा। तो P cube plus three P बराबर दिया गया हमारे पास चौदह। तो अब हमारे पास क्या नया सूत्र आएगा, यहाँ पर p common आ रहा है और यहाँ पर भी p है, तो p को बाहर ले लेते हैं और क्या होगा, p square plus के थ्री बराबर क्या होगा चौदह, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इस p को कुछ न कुछ मानना, और मानना किस प्रकार है, मानने के लिए यही नियम है कि हम क्या करेंगे, इस चौदह के ऐसे दो टुकड़े करेंगे, ठीक है, जिनका योग क्या हो, एक पूर्ण वर्ग संख्या हो, क्योंकि यहाँ पर p का कितना स्क्वायर दिया गया, ठीक है, जिनका योग क्या होना चाहिए, पूर्ण वर्ग संख्या होनी चाहिए, और उस संख्या का जो छोटा वाला पार्ट होता है ना, वही p का मान होता है, हमेशा ही ये ध्यान रखना, ठीक है। तो चौदह के दो टुकड़े किस प्रकार करेंगे, जैसे हम सात और दो करते, सात को दो से गुणा करते चौदह आएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और सात और दो का योग कितना होता है, सात और दो का योग होता है नौ, जो कि नौ क्या है, एक पूर्ण वर्ग संख्या, तीन का वर्ग नौ होती है, तो हमारे पास p का मान कितना होगा, दो होगा, ठीक है। देखिए किस प्रकार होगा ये हमें ज्ञात करना, ठीक है। तो हमारे पास कौन सा सूत्र था, p cube minus three P, ठीक है। तो p cube दो का क्यूब माइनस के क्या होगा, थ्री पी, ठीक है, सॉरी प्लस का थ्री पी, तो तीन इंटू छः, ठीक है। तो दो का क्यूब कितना होता है, आठ, आठ और सॉरी तीन इंटू दो आएगा, ठीक है, पी का मान दो था, थ्री पी, तो तीन को दो से गुणा किया तो कितना आएगा, छः, तो आठ और छः कितने होते हैं, चौदह होते हैं हमेशा, तो पी का मान निश्चित रूप से कितना आएगा, दो आएगा। तो x minus एक बटे एक्स का मान भी कितना आएगा, दो आएगा। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस पी बराबर जीरो के मूलों के मूलों के वर्गों का योग दस है तो पी का मान क्या होगा? देखिए मूलों का योग किस प्रकार होता है, एक सूत्र होता है हमारे पास alpha plus beta, alpha plus beta बराबर होता है माइनस के बी बट्टे ए, ठीक है, और अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या होता है, सी बट्टे ए, ठीक है, जहां पर ए का मान कॉमन होता है दोनों में, ठीक है। अब हमारे पास क्या दिया गया, इनका स्क्वायर का योग दिया गया दस, तो हम क्या करेंगे, अल्फा और बीटा का मान कितना होता है माइनस के बी बटा ए, तो बी का मान कितना दो और एक का मान है एक्स, एक्स स्क्वायर के साथ केवल कुछ संख्या नहीं है तो एक मानेंगे, ठीक है। तो क्या होगा माइनस के बी बटे दो, तो क्या हो जाएगा दो बटे दो बटे एक, ठीक है, बी किसका जहाँ पर माइनस का, ठीक है, हमें ये ध्यान रखना है। तो अब हम इसे माइनस को इस, इसे माइनस का करने के लिए क्या करेंगे, पूरे समीकरण को माइनस से गुणा करेंगे तो ये भी माइनस का, ये भी माइनस का और पी माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, ठीक है। तो अब क्या करना है यहाँ पर माइनस के दो बटे एक, ठीक है, हर में एक लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, और ये मान किसका, अल्फा और बीटा का, ठीक है। अब दोनों संख्याओं का वर्ग करने पर, दोनों और वर्ग करने पर इसका स्क्वायर बराबर दो का स्क्वायर, ठीक है। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus के टू ए बी, ठीक है, इस प्रकार होता है, बराबर कितना होता है दो का स्क्वायर चार, ठीक है। ए स्क्वायर और बी स्क्वायर का मान दिया गया हमारे पास कि वर्गों का योग दस है, तो दस प्लस के टू ए बी बराबर क्या होगा, चार होगा, ठीक है। अब ये दस इस और प्लस का पक्षांतरण करेंगे क्या हो जाएंगे, माइनस के हो जाएंगे, ठीक है। तो दो ए बी बराबर क्या हो जाएगा, ठीक है, दो ए बी बराबर हो जाएगा चार में से दस घटाएंगे तो कितना बच जाएगा, छः बच जाएगा, ठीक है। तो ए बी बराबर क्या हो जाएगा, ए बी बराबर हो जाएगा छः बटे दो, अर्थात कितने हो जाएंगे, माइनस के तीन, ठीक है, माइनस के तीन हो जाएंगे, ठीक है। तो ए और बी, अल्फा और बीटा किसका मान होता है, माइनस के सी बटे ए का, तो ठीक है, तो सी का मान कितना हो रहा है, माइनस के तीन, और आपके क्वेश्चन में भी दिया गया माइनस के पी, तो माइनस और माइनस गुणा करके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो सी पी का मान कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। एक नियमित बहुभुज के अंतःकोणों का योग 1440 डिग्री है, ठीक है, तो भुजाओं की संख्या क्या होगी, तो भुजाओं की संख्या क्या होगी, ऐसी स्थिति में हमारे पास एक सूत्र होता है, क्या होता है कि बहुभुज के अंतःकोणों का योग बराबर क्या होता है, टू एन माइनस के चार इंटू नब्बे, ठीक है। ये क्या होता है, बहुभुज के अंतःकोणों के योग का सूत्र होता है, ठीक है, बराबर हमारे पास दिया गया 1440, यह नब्बे इस और गुणा में पक्षांतरण करेंगे तो भाग में हो जाएगा, तो नब्बे का भाग चौदह सौ चालीस में देंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, और नौ का भाग एक सौ चौवालीस में कितनी बार जाएगा, दो एन माइनस के चार बराबर नौ का भाग एक सौ चौवालीस में कितनी बार जाएगा? नौ एक कम नौ कितने बच रहे हैं हमारे पास? छः बच रहे हैं, सॉरी पाँच बच रहे हैं, छः नौ चौपन सोलह आ रहा है। ये चार इस और माइनस के पक्षांतरण करेंगे तो क्या हो जाएगा? प्लस का हो जाएगा। तो दो एन बराबर सोलह और चार कितने होते हैं? बीस होते हैं। तो एन बराबर कितने हो जाएंगे? दो का भाग देंगे तो कितना आएगा? दस। तो उस बहुभुज के भुजाओं की संख्या कितनी होगी? दस होगी। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है जीरो पॉइंट नौ का वर्गमूल क्या होगा? ठीक है, देखिए जीरो पॉइंट नौ का वर्गमूल क्या होगा? आप जीरो पॉइंट तीन मत कर देना, जीरो पॉइंट जीरो तीन भी मत कर देना और तीन भी मत कर देना। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, जीरो पॉइंट नौ चार आठ। अब ये किस प्रकार होगा यह जानने के लिए हमें क्या करना होगा, इसका भाग विधि से वर्गमूल करना होगा। भाग विधि से वर्गमूल किस प्रकार करते, जैसे ये जीरो पॉइंट नौ है तो भाग विधि से वर्गमूल करने के लिए हम दो दो के जोड़े बनाते तो इस और जीरो जीरो लिखना होगा और नौ पॉइंट जीरो इस प्रकार लिखना होगा। ठीक है, अब इसका हम क्या करेंगे, इसका करेंगे हम वर्गमूल। सर्वप्रथम हमारे पास कौन सी संख्या आ रही है? ठीक है, जीरो आएगा, यहाँ पर भी जीरो आएगा, जीरो जीरो आ गया। ठीक है, और यहाँ पर भी जीरो और यहाँ पर भी जीरो, कितना आ रहा है? जीरो आ रहा है। ठीक है, तो अब हमारे पास आगे की संख्या उतारनी है, पूरा जोड़ा उतारना है, एक संख्या नहीं उठा उतारनी। ठीक है, नौ आ रही है, नब्बे है, तो नब्बे किसके नज़दीक होते हैं? ठीक है, नौ का वर्ग कितना होता है? इक्यासी, और दस का कितना होता है? सौ होता है। तो दस का सौ तो नब्बे से ज़्यादा होता है, तो नौ हो जाए। यहाँ पर पॉइंट लगाकर कितना आ जाएगा? नौ। ठीक है, यहाँ पर भी नौ उतारेंगे और यहाँ पर प्लस लगाकर नौ उतारना होगा और यहाँ पर कितना होगा? माइनस के इक्यासी। ठीक है, अब कितने बच रहे हैं? शेष बच रहे हैं हमारे पास कितने? नौ शेष बच रहे हैं, नब्बे में से इक्यासी जोड़, नौ और नौ अठारह। अब यहाँ पर एक जीरो नहीं उतारेंगे, कितने जीरो उतारेंगे? जोड़े के रूप में दो जीरो उतारना। ठीक है, अब अठारह में ऐसी कौन सी संख्या जोड़ रखे जिसे उसी से गुणा करने पर नौ सौ आए? जैसे अठारह में एक रखेंगे तो क्या होगा? एक सौ इक्यासी आएगा। ठीक है, इसी प्रकार जब अठारह में कोई संख्या रखेंगे तो वो किसके नज़दीक चली जाएगी? दो सौ के नज़दीक चली जाएगी। और दो सौ का भाग नौ सौ में कितनी बार जाएगा? लगभग जा रहा है ये कितनी बार? चार बार जा रहा है। ठीक है, पांच बार हजार हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। तो आगे वाली संख्या कितनी आएगी? चार आएगी। तो नौ चार आगे ये संख्या समथिंग चलती रहेगी। ठीक है, इसी प्रकार ये क्रम चलता रहेगा। तो जीरो पॉइंट नौ चार के समथिंग जो संख्या, जैसे यहाँ पर जीरो पॉइंट नौ चार आठ है, तो ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पर। पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से कितने समय में कोई राशि दुगुनी हो जाएगी? तो इसके लिए एक सूत्र बार बार बताया गया है कि क्या होगा, एन माइनस एक बट्टे आर बराबर इंटू कितना होता है? सौ होता है। ये क्या होगा? समय का सूत्र। एन कितना होगा? जहां पर संख्या दो गुणी चार गुणी जितनी भी हो रही, तो कितनी गुणी हो रही है? दो गुणी हो रही है। माइनस के एक बटा आर, दर कितनी दी गई? पाँच इंटू कितना है? सौ। ठीक है, दो में से एक घटाएंगे तो कितना बचेगा? एक। तो एक बटे पाँच इंटू सौ। ठीक है, पाँच का भाग कितनी बार जाएगा सौ में? बीस बार। ठीक है, तो बीस एकम बीस, तो कितनी कितने वर्षों में हो जाएगी? बीस वर्षों में वो संख्या दुगुनी हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक साइकिल को तीन सौ साठ रुपये में बेचने पर दस प्रतिशत की हानि होती है, उस साइकिल को कितने रुपए में बेचा जाए कि हमें दस प्रतिशत का लाभ हो? ठीक है, दिया कि तीन सौ साठ रुपये में बेचे तो दस प्रतिशत की हानि, कुल संख्या कितनी होती है? सौ प्रतिशत होती है। तो दस प्रतिशत की हानि मतलब कितने? नब्बे प्रतिशत है ये। अब हमें ज्ञात क्या करना, सौ प्रतिशत यानी कुल संख्या नहीं ज्ञात करनी, उसका दस प्रतिशत लाभ भी ज्ञात करना। तो सौ का दस प्रतिशत लाभ करेंगे तो कितना प्रतिशत हो जाएगा? एक सौ दस प्रतिशत हो जाएगा, ठीक है। तो गुणा करना हमें एक सौ दस से गुणा करना, न कि सौ से, ठीक है। एक सौ दस से गुणा, जीरो से जीरो, ठीक है। नौ को नौ चौके कितने होते हैं? छत्तीस होंगे, ठीक है। चार को एक सौ दस से गुणा किया तो कितना आएगा? चार सौ चालीस। तो उसे चार सौ चालीस रुपये में बेचने पर वो कितनी हो जाएगी? दस प्रतिशत लाभ प्राप्त होगा हमें। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। और यदि क्रय मूल्य की बात करता तो वो हम क्या करते हैं, सौ से गुणा करवाते और उत्तर आता हमारे पास चार सौ। तीन पुरुष या छह स्त्रियां एक काम को एक सौ बारह दिनों में करते, चाहे तो तीन पुरुष उस काम को करे या फिर छह स्त्रियां उस काम को करे। तीन पुरुष या छह स्त्रियां करती तो एक पुरुष बराबर कितनी होगी? दो स्त्रियां होगी, ठीक है। एक पुरुष बराबर दो स्त्रियां हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि बारह पुरुष तथा अठारह स्त्रियां। अब क्या करना है, इस इन पुरुषों को भी हमें क्या करना है, स्त्रियों में बदल दे। एक पुरुष बराबर दो स्त्रियां हैं तो बारह पुरुष बराबर कितनी हो जाएगी? चौबीस स्त्रियां, और तथा आठ स्त्रियां, चौबीस और आठ कितनी हो रही? बत्तीस स्त्रियां। तो पहले ये बोल रहा था कि छह स्त्रियां एक काम को एक सौ बारह दिन में कर रही थी, ठीक है। छह स्त्रियां कितने दिन में कर रही थी? एक काम को एक सौ बारह दिन में कर रही थी। तो अब हमें क्या करना है, इस बत्तीस स्त्रियां कितने दिनों में समाप्त करेगी, तो बट्टे बत्तीस का भाग देना, ठीक है। दो से ये तीन बार कट रहा और दो से ये कट रहा सोलह बार, ठीक है। और सोलह से ये कितनी बार कट रहा है, सोलह पंजे अस्सी, सोलह छक्के कितने होते छियानवे, और सोलह सत्ते एक सौ बारह, सात बार। और सात को तीन से गुणा किया तो कितना आएगा, इक्कीस दिन। तो ये बारह पुरुष तथा अठारह आठ स्त्रियां उस काम को कितने दिनों में समाप्त करेगी, इक्कीस दिन में समाप्त करेगी। मनोज एक स्थान पर चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से पहुंचा, परंतु वापिस सोलह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से लौट सका। तो मनोज की औसत चाल क्या है? देखिए हमारे पास कोई निश्चित दूरी नहीं दी गई है, तो हम क्या करेंगे, उस दूरी को मान लेंगे, ठीक है। जो बड़ी संख्या होगी, जो इसमें ज़्यादा समय लगेगा, वो हम दूरी मान लेते हैं। जैसे जैसे वापस कितने किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आता, वो सोलह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आता। तो माना कि वह सोलह किलोमीटर ही जा रहा है, ठीक है। तो सोलह किलोमीटर जा रहा है तो जाते समय उसे समय कितने लग रहा है, चार घंटे, चार किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से वो जा रहा है, ठीक है। तो चार की चार किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रहा तो उसे जाते समय लगेगा, समय लगेगा कितना लगेगा, चार का भाग देंगे कितना, चार घंटे ही उसे समय लग रहा जाते समय। और आते समय वो सोलह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रहा तो उसे एक घंटे का समय लग रहा। तो कुल कितना समय लगा, पाँच घंटे का समय लगा। और दूरी कितनी हो गई, सोलह किलोमीटर गया और सोलह किलोमीटर वापस आया तो कितनी हो गई, बत्तीस किलोमीटर की दूरी होगी। तो औसत चाल क्या होगी, बत्तीस में पाँच का भाग देना, ठीक है, कितना आएगा, छः पॉइंट चार आएगा। तो छः पॉइंट चार किलोमीटर प्रति घंटा इसकी औसत चाल होगी। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मेरा वेतन दस प्रतिशत बढ़ाकर दस प्रतिशत कम कर दिया गया तो मेरा लाभ या हानि प्रतिशत क्या? देखिए माना कि मेरा वेतन पहले सौ रुपया था, ठीक है, सौ रुपये था, उसके बाद में उसने क्या किया, दस प्रतिशत बढ़ाया, ठीक है, दस प्रतिशत बढ़ाने के बाद में क्या किया, लिया उसने एक सौ दस कर दिया, ठीक है, पहले सौ रुपये था मेरा वेतन, अब उसने क्या कर दिया, दस प्रतिशत बढ़ा दिया, तो क्या कर दिया, एक सौ दस रुपये कर दिए। अब दस प्रतिशत पुनः घटा दिया, यानी इस एक सौ दस का दस प्रतिशत घटा दिया, मतलब इस एक सौ दस का कितने प्रतिशत दे रहा मुझे, नब्बे प्रतिशत दे रहा है, ठीक है, तो नब्बे बटे सौ, जीरो से जीरो, इस जीरो से ये जीरो, ग्यारह को नौ से गुणा किया कितना, अब वो कितने रुपए दे रहा, निन्यानवे रुपए दे रहा है मुझे। पहले कितने दे रहा था, सौ रुपये दे रहा था, ठीक है, तो सौ में से निन्यानवे कितने कम है, एक कम है, तो एक रुपये कम हुआ तो एक प्रतिशत की हानि हुई मुझे। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। चार और आठ का तृतीय अनुपात क्या, ठीक है, तृतीय अनुपात का सूत्र होता है बी स्क्वायर बट्टे ए, ठीक है, तो बी स्क्वायर क्या होगा, बी कितना है, आठ है, तो आठ का स्क्वायर क्या होगा, आठ इंटू आठ बट्टे क्या होगा, ए होगा, ए का मान चार होगा, ठीक है, चार से आठ दो बार और दो को आठ से गुणा किया तो कितना होगा, तृतीय अनुपात होगा उसका सोलह, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति को उसके वेतन की पाँच प्रतिशत बढ़ोतरी मिलकर दो सौ बावन मिले तो उसका पूर्व वेतन क्या होगा। माना कि पहले वेतन कितना सौ रुपये, पाँच प्रतिशत बढ़ोतरी कितने हो गए, एक सौ पाँच रुपये मिल रहे, तो दो सौ बावन कितने हैं, एक सौ पाँच प्रतिशत है, ठीक है, एक सौ पाँच प्रतिशत। तो पूर्व वेतन यानी पुराना वेतन कितना था, सौ प्रतिशत था, तो सौ से गुणा कर दो, ठीक है, पाँच से सौ बीस बार घट रहा है और पाँच से ये कितनी बार घट रहा है, पाँच से ये कटेगा आपका इक्कीस बार, ठीक है, इक्कीस एकम इक्कीस, कितने शेष बचेंगे, चार बचेंगे, दो उतारे तो इक्कीस दूने बयालीस, बारह बार, बारह को दो से गुणा किया कितना होगा, बारह दूने चौबीस, तो दो सौ चालीस रुपये उन्हें पूर्व में मिल रहे थे। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। दो एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस बारह बराबर जीरो के मूल ए तथा बी हो तो अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होगा, ठीक है, अल्फा और बीटा का मान, तो अल्फा और बीटा का योग मान क्या होगा, माइनस के बी बट्टे ए, ठीक है, अल्फा और बीटा का मान कितना होगा, माइनस के बी बट्टे ए, ठीक है, माइनस के बी बट्टे ए, तो माइनस का बी क्या होगा, यहाँ पर माइनस के तीन है, ठीक है, तो माइनस और माइनस क्या हो जाएंगे, प्लस क्या हो जाएंगे, ठीक है, और ए का मान कितना दिया गया, ए का मान अक्ष के साथ में कितना दो, तो उसका अल्फा प्लस बीटा का मान हो जाएगा ए तीन बट्टे दो, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पर। एक पिता अपने पुत्र की आयु से पांच गुना बढ़ा, चार वर्ष बाद उनकी आयु का योग चौवालीस वर्ष है, तो पुत्र की वर्तमान आयु, देखिए चार वर्ष बाद उनकी वर्तमान आयु मान लो पुत्र की एक वर्ष है तो पिता की कितनी, पांच वर्ष। अब ये योग दे रहा चार वर्ष बाद, तो चार वर्ष पहले उनकी आयु का योग कितना, चार वर्ष पिता की घटेगी और चार वर्ष पुत्र, पुत्र की घटेगी, तो कुल कितनी घटेगी, आठ वर्ष घटेगी, और चौवालीस में से आठ घटाएंगे तो कितनी होगी, छत्तीस वर्ष थी, चार वर्ष पूर्व उनकी आयु का योग, और अनुपात कितना था? एक अनुपात पाँच, ठीक है। तो अनुपातों का योग कितना हो जाएगा? छह बराबर कितना? छत्तीस। छह बराबर छत्तीस है तो एक बराबर कितना हो जाएगा? एक बराबर हो जाएगा छह वर्ष। और पिता कितना? पाँच गुना बढ़ा तो पाँच बराबर हो जाएगा छह पंजे तीस वर्ष। तो पुत्र की आयु छह वर्ष और पिता की आयु तीस वर्ष। पूछी किसकी है? पुत्र की, तो ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। पुत्र की वर्तमान आयु कितनी है? छह वर्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह थे गणित के पंद्रह क्वेश्चन। नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे रीजनिंग के पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। रीजनिंग का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया गया है कि तीन आठ पंद्रह चौबीस पैंतीस अड़तालीस एक सीरीज दी गई है, ठीक है। तो तीन और पाँच कितनी होती है? आठ। पाँच का अंतर है, फिर आठ और सात पंद्रह, सात का अंतर, फिर नौ का अंतर, फिर ग्यारह का, फिर तेरह का, इस प्रकार विषम संख्याओं का अंतर है। तो अड़तालीस में किसका अंतर करेंगे? पंद्रह जोड़ेंगे। अड़तालीस और पंद्रह कितने होते हैं? तिरपन और दस तिरसठ। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। आगे कौन सी संख्या आएगी? तिरसठ आएगी। जीवन अनुपात मृत्यु समानुपात आशा, ठीक है। जिस प्रकार जीवन का मृत्यु से संबंध है उसी प्रकार आशा का किससे संबंध है, ठीक है। जीवन का उल्टा क्या होता है? मृत्यु होता है। तो आशा का विलोम शब्द क्या होगा? निराशा। Option number D sorry C right होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि टुडे का कोड एक यू के ई सी जेड है तो बिफोर का कोड क्या होगा, ठीक है। टुडे को इस प्रकार लिखा गया है तो बिफोर को किस प्रकार लिखा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए टी है, टी को किस, टी कितने नंबर पर आ रहा है? बीस पर। तो यू कितने पर आ रहा है? इक्कीस पर, एक बढ़ाया गया। ओ कितने पर आ रहा है? पंद्रह पर। क्यू कितने पर आ रहा है? सत्रह पर, पहले एक बढ़ाया फिर दो बढ़ाया। डी कितने पर? चार पर। ई पाँच पर, ठीक है। फिर एक, फिर एक के बाद में सी तीन पर दो, फिर एक, इस प्रकार बढ़ा रहा है, ठीक। तो ठीक है, तो बी कितने पर आ रहा है? दो पर, और उसके बाद में एक बढ़ाना, बी के बाद में एक बढ़ाना, बी के बाद में कौन सा आएगा? सी आएगा, ठीक है। ए के बाद में कितने बढ़ाने? दो बढ़ाने। ई पाँच पर तो सात पर कौन आएगा? जी। एफ के बाद में पुनः एक बढ़ाना, एफ छः पर तो सात पर कौन आएगा? जी। ओ के बाद में पुनः दो बढ़ाने, ओ पंद्रह पर तो क्या हो जाएगा? क्यू सत्रह पर, ठीक है। आर कितने पर? अठारह पर, तो उन्नीस पर कौन सा आएगा? एस आएगा, और ई पाँच पर है तो कितने पर? सात पर जी आएगा, ठीक है। तो C double G Q S G, C double G Q S G, option number C right होगा यहाँ पर। यदि पी क्यू का भाई है, ठीक है, देखिए पी और क्यू क्या दो भाई भाई हो सकते हैं या भाई बहन हो सकते हैं, यानी पी भाई है क्यू का, ठीक है। आर पी का पिता है, ठीक है, आर पी का पिता है तो पी और क्यू का दोनों का पिता कौन हो गया? आर हो गया, ठीक है। एस टी का भाई है, ठीक है, एस टी का भाई, अभी तक इनमें कोई संबंध नहीं पता हमें। तो क्या बोल रहा है? टी क्यू की पुत्री है, ठीक है, टी क्यू की पुत्री है तो एस पी क्या है? एस क्यू का क्या हो जाएगा? पुत्र हो जाएगा, ठीक है। तो टी और एस का पिता कौन हो जाएगा? क्यू हो जाएगा। तो एस का चाचा कौन हो जाएगा? जो क्यू का भाई होगा, और क्यू का भाई कौन है? पी है, ठीक है। ऑप्शन में दिया गया प्रश्न में पी क्यू का भाई है, तो क्या हो जाएगा? पी राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। पी एस का क्या चाचा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का अंतिम क्वेश्चन है, पश्चिम की ओर मुख करते हुए मैं घड़ी की सुइयों की विपरीत दिशा में, सॉरी सुइयों की दिशा में, तो यह उत्तर होता है, यह दक्षिण होता है, यह पूर्व और यह पश्चिम। ठीक है, अब मेरा मुंह किधर है, इधर है, ये बोल रहा है। और घड़ी की सुइयां किस तरफ घूम रही, इस तरफ घूम रही, तो घड़ी की सुइयों की दिशा में 90 डिग्री मतलब यहाँ पर आ गया मैं, अब मेरा मुंह है उत्तर में। फिर विपरीत दिशा में 135 डिग्री मतलब ये 90 हो जाएगा और ये 135। अब मेरा मुंह किस दिशा में, इस दिशा में, तो अब मेरा मुंह किस दिशा में, यह दिशा पश्चिम है और यह दक्षिण है, तो कौन सी हो जाएगी, दक्षिण पश्चिम दिशा में मेरा मुंह है। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। तो ये थे आज के पेपर के पूरे 50।